नमस्कार, आप देख रहे हैं DNX TV, मैं हूं निशा। जिले के होनहार छात्रों ने छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल के द्वारा 10वीं व 12वीं बोर्ड की परीक्षाओं का रिजल्ट घोषित किया गया, जिसमें जांजगीर-चांपा जिले के ब्लॉक डभरा क्षेत्र के शासकीय हाई स्कूल कांसा में 10वीं कक्षा में अध्ययनरत छात्रा शिवानी यादव पिता शिवनंदन यादव उम्र 16 साल चुरतेला ने 10वीं कक्षा में सत्तानवे दशमलव छः सात प्रतिशत अंक पाकर टॉप टेन में व 9वां रैंक प्राप्त किया। घर में ही पढ़ाई कर सफलता प्राप्त की है। संवाददाता अश्वनी सिंह ने दी पूरी जानकारी।
दो महीने से बीमारी के कारण विद्यालय नहीं जा पाई, परीक्षा के समय बीमार थी, पैर में ट्यूमर से परेशान थी, इलाज कराया, इसके बाद भी हिम्मत न हारी, कड़ी मेहनत कर उन्होंने बोर्ड की परीक्षा दी और टॉप टेन में जगह बना ली। वहीं छात्रा शिवानी यादव ने अपनी सफलता का श्रेय गुरुजनों और माता-पिता को दिया और वह अपने माता-पिता के सपने साकार करने व देश समाज की सेवा के लिए आईएएस बनना चाहती है। इसके लिए कड़ी मेहनत व लगन से आगे की पढ़ाई करने की बात कही। वहीं संस्कार भारती पब्लिक इंग्लिश मीडियम स्कूल जैजैपुर में अध्ययनरत कक्षा दसवीं की छात्रा रेणुका चंद्रा उम्र चौदह वर्ष पिता खेमचरण चंद्रा माता गीता चंद्रा ग्राम सरहर की है, जिसे प्रदेश में सातवां रैंक मिला है। रेणुका चंद्रा अपने सफलता का श्रेय माता-पिता एवं शिक्षकों विद्यालय के प्राचार्य को दे रही हैं। वह आगे चलकर आईएएस अफसर बनना चाहती हैं, जो कि रेणुका चंद्रा अपने मामा के यहाँ ब्लॉक डभरा के ग्राम कोटेकोनी छोटे आई हुई थी, जहाँ हमने रेणुका चंद्रा से बात की। वहीं शिवानी यादव के पिता शिवनंद यादव ने अपने बेटी के सफलता पर गर्व महसूस कर रहे हैं और उन्होंने कहा कि मैं उसके उज्जवल भविष्य की कामना करता हूं। वहीं गीता चंद्रा अपने बेटी रेणुका चंद्रा को दसवीं कक्षा में टॉप टेन में जगह मिलने पर पूरा परिवार गर्व महसूस कर रहा है। उनकी बेटी की मेहनत पर पूरा परिवार खुश है और उनके उज्जवल भविष्य की कामना करता है। DNX TV के लिए जांजगीर से अश्विनी सिंह की report.
Feeling proud of myself. I think my whole teachers, my staff, they are feeling proud of myself because this is the result of their efforts. They always encourage me, they always inspire me, they always support, support me, and this is the result of their efforts, their teaching.
Chandra है और मेरी बच्ची रेणुका चंद्रा, मुझे बहुत गर्व है, मुझे बहुत खुशी है कि मेरी बच्ची छत्तीसगढ़ में सातवां रैंक में आई है, अंठानवे परसेंट लेकर आई है और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। मेरे परिवार भी बहुत खुश हैं और क्या बोलते हैं, उसको कभी बोलना नहीं पड़ता है कि पढ़ो का, वो खुद अपना निकाल कर पढ़ती है।
सबसे पहले घर आती है तो पहले पढ़ाई करती है, उसके बाद दूसरा काम करती है। अभी भी वो रिजल्ट नहीं निकला था, फिर भी अपने आगे का पढ़ाई कर रही थी, मोबाइल से पढ़ रही थी। मुझे बहुत खुशी है कि मेरी बच्ची आगे चल के जो उसका सपना है वो पूरा हो जाए। यही मुझे पूरे शालेय परिवार को मैं धन्यवाद देना चाहती हूँ, जो लोग सब लोग इतना ध्यान से मेरी बच्ची को पढ़ाए हैं। मुझे बहुत गर्व है। डायरेक्टर सर भी बहुत अच्छे हैं, घर में बीच बीच में घर आते हैं और हाल चाल पूछते रहते हैं कि कैसे पढ़ रही है और मार्गदर्शन देते रहते हैं। धन्यवाद।
मैं government higher secondary school Kansa की स्टूडेंट हूँ। मैं आगे पढ़कर आईएएस बनना चाहती हूँ। मैं इसका श्रेय अपने माता पिता और अपने गुरुजनों को देना चाहती हूँ, क्योंकि ड्यूरिंग टू माई मतलब कि मैं स्कूल नहीं जा रही थी जब दो महीने तक, तब मेरे पापा और मम्मी और सबने मुझे बहुत मोटिवेट किया। मेरे पैर में ट्यूमर हो गया था, जिसके कारण मैं हॉस्पिटल में भर्ती थी। स्टार्टिंग में जब मेरी स्कूल की पढ़ाई शुरू हुई, तब टीचर्स ने मुझे बहुत मोटिवेट किया कि तुम ये कर सकती हो, और इसलिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। और आगे जो भी स्टूडेंट टॉप टेन में अपना नाम लाना चाहते हैं, उनका मैं, उनको मैं यही संदेश देना चाहूँगी कि अगर सच्ची मेहनत और लगन हो तो कोई भी सफ, मुश्किल सफलता पाने से रोक नहीं सकती। धन्यवाद।
शिवनंदन यादव है। ये मेरी लड़की शिवानी यादव टॉप टेन की है अभी तो मैं ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा खुश हूँ। सबसे पहली बार खुशी अनुभव कर रहा हूँ। और मैं आगे चाहता हूँ कि मेरी बेटी आगे पढ़ाई करे और खूब मेहनत करके अच्छे मुकाम हासिल करे। और मैं बाकी बच्चों को भी यही संदेश देना चाहूँगा कि मेरी बेटी की तरह भी वो भी मेहनत करें और बिल्कुल उनको सफलता मिलेगी।